Jammu Kashmir की मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti ने दिल्ली में सफदरजंग आई सेंटर जाकर 14 साल की Insha से मुलाकात की। आपको बता दें कि Insha वही लड़की है जिसने कश्मीर में पैलेट गन की फायरिंग में अपनी आंखों की रोशनी गंवा दी है। Insha का सफदरजंग हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है। महबूबा ने Insha को भरोसा दिलाया कि उसकी आंख की रोशनी वापस लाने के लिए वो आंख प्रत्यारोपण सहित हर मुमकिन कोशिश करेंगी। महबूबा ने Insha के माता पिता को भरोसा दिलाया कि राज्य सरकार देश में या देश के बाहर उनकी बेटी का बेहतरीन इलाज सुनिश्चित करेगी। Insha से मुलाकात के बाद जम्मू कश्मीर की सीएम ने कहा कि मैं 14 साल की बच्ची Insha से मिलने अस्पताल गई। मैंने उससे पूछा कि क्या वो मुझसे नाराज है। मुझे देखकर बच्ची की मां फूट फूट कर रोने लगी।
Insha है, क्या करूं मैं? 4 मेडिकल कॉलेज हम बना रहे हैं, 5 मेडिकल कॉलेज, एक आपका पुठवा, एक डोडा, एक राजौरी, एक अनंतनाग, एक बारामूला। ये बच्ची डॉक्टर बनना चाहती थी। मुझे ये बताइए, दुनिया में कौन सी ऐसी चीज है जो उसकी आंखें वापस लाएगी? मैंने डॉक्टर को कहा, और मैं बोला मैं कभी कोई बात मजाक में नहीं कहती, कितनी भी कड़वी बात हो मैं मुंह पे कहती हूँ, मगर दिल से कहती हूँ, गुस्सा भी आया तो दिल से आता है। मैंने उसको कहा कि अगर आप पता कीजिए, मैंने बहुत जिंदगी देखी है, मेरी काफी उम्र हो गई है, मगर अगर मेरी एक आंख से इसके आंख में रोशनी आए, मैं उसके लिए भी तैयार हूं, क्योंकि वो 14 साल की बच्ची है, उसका क्या कसूर है? उसका क्या कसूर है? वो तो खिड़की पे निकली कि बाहर पत्थर हो रहे हैं, पथराव हो रहा है। कोई लड़कों ने जो मिसक्रिएंट्स है सड़क रोक के रखी है, उनको पता है पुलिस वहां से वापस आ रही है, पुलिस उतरी नीचे पत्थर उठाने के लिए, तो ऊपर से जो पहाड़ी छोटी सी है उस पर ये डाउन है, वहां से चारों तरफ से उन्होंने पथराव शुरू किया और उसके बाद वो पैलेट गन चला और ये बच्ची अपनी खिड़की में थी, इसकी आंखें गई, आंखें भी गई, बहुत जख्मी। अब उसका सर तो ठीक हो गया पर आंखें भी ऐसी ही हैं। मैंने उनको बोला कि हमें कागज दे दीजिए, अमेरिका में मेरी बहन भी है, मेरा वहाँ हमारी फैमिली, हम पता करेंगे जहाँ भी जो भी हो सकता है हम उसकी। मगर मैं कहती हूँ कि आखिर ये तो एक Insha है, कई ऐसे बच्चे हैं।
गौरतलब है कि कुछ दिन पहले शोपियां में पत्थरबाजों और सुरक्षा बलों के बीच हुई एक झड़प के दौरान पैलेट गन की चपेट में आने से 9वीं कक्षा की छात्रा Insha ने अपनी आंखों की रोशनी गंवा दी थी। NMF news की रिपोर्ट।